नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार का number one YouTube channel live cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। कहने को तो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव इलाज करा रहे हैं, वो सजा याफ्ता हैं और रांची के RIMS अस्पताल में अपनी बीमारियों से परेशान वो लगातार इलाजरत हैं, डॉक्टरों की निगरानी में हैं। लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि लालू प्रसाद यादव कहीं भी रहें, लेकिन राजनीति से वो दूर नहीं होते। बिहार के पॉलिटिक्स पर गहरी नज़र लालू प्रसाद बनाए रखते हैं। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि लगातार बड़े नेताओं के लालू प्रसाद यादव से मुलाकात का सिलसिला जो है वो जारी है। आज शनिवार का दिन है तो आज उनको मुलाकात करने के लिए मुलाकाती पहुंचे हैं। इन मुलाकातियों में शामिल कौन-कौन है तो सारे के सारे नाम जो है वो बहुत ही बड़े नाम है। पहला नाम बीजेपी से बागी Shatrughan Sinha है, दूसरा कांग्रेस के Shakeel Ahmad और जेएमएम की ओर से पहुंचे हैं Hemant Soren. इसके साथ ही साथ सुबोध कांत सहाय भी मिलने के लिए पहुंचे। इस मुलाकात के बाद माना जा रहा है कि लोकसभा चुनाव को लेकर के कोई रणनीति बनाई गई है। फिलहाल Lalu Yadav से मुलाकात के दौर में बड़े नेताओं के शामिल होने की बात के बाद से बिहार और झारखंड समेत देश की सियासत एक बार फिर से गर्म है। लालू के RIMS स्थित चैम्बर में बीजेपी, कांग्रेस और जेएमएम नेताओं का दरबार लगा। बीजेपी के सांसद Shatrughan Sinha, कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री Shakeel Ahmad, सुबोध कांत सहाय और जेएमएम के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant Soren उनसे मिलने पहुंचे। लालू से मुलाकात करने पहुंचे Shatrughan Sinha को लेकर के पहले से भी सवाल खड़े हो रहे थे। माना जा रहा था कि Shatrughan Sinha जल्द ही महागठबंधन में जा सकते हैं, वो आरजेडी का दामन थाम सकते हैं, ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं। इधर Hemant Soren Lalu Yadav से मिलकर झारखंड में महागठबंधन के स्वरूप और सीटों को लेकर के चर्चा की है। उन्होंने ऐसा जो खबर निकल करके सामने आ रही है उसके मुताबिक साथ ही साथ झारखंड में आरजेडी की नई भूमिका कैसी होगी इस पर भी बातचीत हुई है। फिलहाल झारखंड में सीटों के बंटवारे को लेकर कुछ तय नहीं हुआ है। इस बीच कांग्रेस के Shakeel Ahmad ने भी लालू प्रसाद यादव से मुलाकात की है। आरएलएसपी चीफ Upendra Kushwaha के महागठबंधन का हाथ थामने के बाद अब इधर भी सीट शेयरिंग को लेकर के बाजार गर्म है। लगातार कोशिश की जा रही है कि सबको सम्मानजनक सीटें मिले। इसको लेकर के जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है वो इस पर काम कर रही है। माना जा रहा है कि जल्द ही महागठबंधन में भी सीटों का ऐलान हो जाएगा। फिलहाल राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए बड़े चेहरे आज रांची के RIMS अस्पताल पहुंचे हैं। जाहिर है कि लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए Shatrughan Sinha, जो कि बीजेपी से बागी सांसद माने जाते हैं, उनके पहुंचने से कहीं ना कहीं सियासत गर्म है। आप Live Cities के साथ बने रहिए। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को भी जरूर लाइक करें।